गाइस पोको अपना एक F-series का फोन लॉंच करने जा रहा है इंडिया में अप्राइल के सेकेंड वीक में अगर बात करने इस फोन के बारे में तो दोस्तों तो यह फोन अलड़ी एक फोन का री ब्रांडिंग है जो कि अलड़ी यह चैना में लॉंच हो चुका है तो इसकी प फोन लूप के बारे में बहुत अच्छा इस पर अलग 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 अठी वहता है और देखने में काफी अच्छा तीन आपको कैमिरे देखने को मिले उसके बगम में आपको पोकर को ब्रांडिंग भी मिल जाएगी जो कि और ही इसकी जान बढ़ा देता है अब बात करने द और एक camera सामने भी मिल जाने माला है तो दोस्तों यह overall देखने में पूरी तरीके से बहुत ही अच्छा है dual speaker आपको नीचे मिलने माला, sim tray भी आपको नीचे मिलनेगी, sim tray भी में आपको नीचे मिल जाएगे यहां पर इसके fingerprint sensor के बारे में तो वह भी आपको डिस्प्ले के ऊपर ही मिल जाने वारा है अगर बात कर दोस्तों यहां पर इसके processor के बदब प्रोसेसर इसका सबसे बड़ा जाह है इस प्रोसेसर के सबसे बड़ी सखासे दिये कि यह ज्यादा हीट नहीं होने देता यह कूलिंग करिके ही रखता है तो आपका फोन भी काफी अच्छा होने वाला है अगर इस फोन की camera की बात करने दोस्तों तो आपको तीन camera का सटल देहने को मिलने वाला है जो कि रियर camera जो प्राइमरी camera होने वाला है वो 64 MP आपको देहने को मिलेगा 8 MP का अडरावाइड वाला मिलेगा और 5 MP का माइक्रो camera भी मिलेगा और यह 30 FSP पे भी recording करेंगे और यह सारे camera दोस्तों पोरकी वीडियो को सपोर्ट करते हैं और फ्रंट पर आपको दोस्तों एक सिंगल camera मिलने वाला है जो कि 32 MP होगा जो कि सेल्फी के लिए हुआ बैटरी बैकप के बात करें दोस्तों तो पांच और पांच समीच के आपको बैटरी मिलने वाली है और 67 Watt का चार्ज़ है जो को सपोर्ट करता है और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हुँ कि यह जो चाइना में लॉंच किया गया था अभर बात कर दोस्तों अगरेंड के बारे में चिप्सेट क्या क्या होने माला है तो यहां के साथ 228GB श्थोरी के साथ मिलने माला है और जैसा जिए मैंने वह पहले पहल्री के बता दिया था कि इस फोन में अप SD Card नहीं लगा सकते इस वज़े से दोस्तों आप अगर लेते हैं फोन तो यह फोन में आपको storage का ध्यान दे के लेना पड़ेगा और यहां तो Android 13 पर काम करने वाला फोन है और Mew आपको 14 मिलने वाला है और यह जो मिलने वाला दोस्तों आपको Mew 14 मिलने वाला है तो दोस्तों यह phone overall बहुत जवर्दस नगर बात करने इसकी price के बारे है तो price आपको 28-22 ज़रपे के बीच में इंडिया में यह phone मिलने वाला है और सुनने में दोस्तों यह भी आया है कि यह phone यह 5D phone नहीं 4G phone है तो अब तर 30-22 ज़रपे का phone लेते हैं आप आपको 5D नहीं मिल प्राइस इसकी price यह price वाइस दोस्तों यह होजी का price इतना ज्यादा यह मेरे को सबसे ज्यादा प्रॉब्लम में आपको क्या लगा हमें comment box में comment करके जरू करके वीडियो पसंदे लाइक और से जरू करना चैनल को सब्सक्राइब करके बेले का अब करका और पिक्लिक नए न notification सबसे पहले आपको मिल सके मिलते दोस्ते नए वीडियो में तब तक कि लिए जय हिन जय भारत